Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, गार्डन को डेकोरेट करने के लिए कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जिन्हें आप छोटे छोटे पॉट में भी यूज़ कर सकते हो। जैसे अगर आपकी बालकनी में ज़्यादा स्पेस नहीं होता है या फिर किसी विंडो के पास आप प्लांट रखना चाहते हो तो इस वीडियो में ऐसे ही कुछ प्लांट के नेम बताऊंगी, इसलिए वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए, काफ़ी हेल्प हेल्पफुल होगी। और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। ये सभी प्लांट जो हैं इन्हें आप ऐसी जगह रख सकते हो जहां पर इन्हें सुबह की एक दो घंटे की धूप मिल जाए, और अगर धूप नहीं भी आती है, दस से पंद्रह मिनट की भी धूप आती है तो भी आपके गार्डन में ये प्लांट सर्वाइव कर जाएंगे। बस इनकी आपको केयर करनी है कि इन पर पानी स्प्रे करके डालता रहना है, पत्तियों को साफ़ करते रहना है। पंद्रह से बीस दिन में एक बार थोड़ा थोड़ा इनमें खाद डालते रहिए। जैसे कि वर्मी कंपोस्ट और गोबर की खाद होती है, उसको आप पानी में भिगा कर रख दीजिए और नेक्स्ट डे इनकी जड़ों में थोड़ा थोड़ा आप डाल सकते हो। फर्स्ट प्लांट आप मेरे सामने देख रहे हो टर्टल वाइन। टर्टल वाइन काफ़ी हार्डी एंड परमानेंट प्लांट होता है। सर्दियों में बस इसकी पत्तियां सूखती हैं, लेकिन वापस से ये अब मार्च अप्रैल में अपनी ग्रोथ पर आ जाता है। एक हैंगिंग प्लांट में के लिए बेस्ट प्लांट है। इसे आप कहीं पर भी रख कर डेकोरेट कर सकते हो। धूप में भी ग्रो करता है, छाया में भी, और ओनली फोर्टी से फिफ्टी रुपीज़ का नर्सरी में मिल जाएगा। मैंने इसको बेकार ग्लास में लगाया हुआ है। नीचे की तरफ मैंने इसमें होल किया हुआ है ताकि एक्स्ट्रा पानी बाहर निकल जाए। आपको मिट्टी में सॉफ्ट रखनी है, जैसे कि वर्मी कंपोस्ट होता है और कोकोपीट, इस तरीके की मिट्टी भी आप तैयार कर सकते हो, या फिर आप वर्मी कंपोस्ट के साथ रेत भी ऐड कर सकते हो, उससे भी आपकी मिट्टी सॉफ्ट तैयार होगी और पानी नहीं जमेगा, एक्स्ट्रा पानी सब बाहर निकल जाता है। तो इस ग्लास को हम कहीं पर भी रख सकते हैं, विंडो पे रख सकते हैं या फिर स्टैंड में रख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा कैक्टस। तो कैक्टस सकुलेंट्स जो होते हैं इनकी बहुत सारी वैरायटी होती हैं। ये आपको ट्वेंटी फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्ट होकर two hundred, three hundred, four hundred, five hundred तक की रेंज में मिलते हैं, क्योंकि इनकी बहुत सारी वैरायटी होती हैं। मैंने इसको ओनली फोर इंच के पॉट में लगाया हुआ है और प्लास्टिक का पॉट है। तो इसको मैं ऐसी जगह रखती हूँ जहाँ पर इसे सुबह की आधा एक घंटे की धूप मिल जाती है। इसमें पानी ना के बराबर डलता है, दस से पंद्रह दिन में एक बार इसमें पानी डलता है। और ये प्लांट मैं वन हंड्रेड फिफ्टी का लेकर आई थी। इसमें भी मैंने नीचे की साइड होल किए हुए हैं। प्लास्टिक के पॉट में तब हम पानी डालते हैं तो थोड़ा डालते हैं और एक दो दिन बीच में गैप करके तब डालते हैं, क्योंकि प्लास्टिक पॉट में जल्दी जल्दी पानी नहीं सूखता है।
नेक्स्ट हमारा चैन प्लांट। चैन प्लांट भी काफ़ी हार्डी एंड परमानेंट प्लांट होते हैं। इनके बेबी प्लांट निकलते हैं, उन्हीं से इनको ग्रो करना बहुत आसान रहता है। ये भी ओनली चार से पाँच इंच के पोट में ही लगे हुए हैं और ग्रोथ आप इनकी देख सकते हो कितनी अच्छी हो रखी है। तो इस तरीके से आप इनको अगर अपने गार्डन में ऐड करते हो तो ये आपके गार्डन को सुंदर भी बनाएँगे और आप अपने किचन में बेकार पड़े वेस्ट डब्बे और ग्लास इनको यूज़ भी कर सकते हो। अगर डब्बे बेकार हैं तो आप उन पर पेंट कर सकते हो, पेंट करके आपके यूज़ हो जाएँगे अच्छे से और सुंदर भी लगते हैं। चैन प्लांट आपको ओनली ट्वेंटी से फोर्टी रुपीज़ का इजी से मिल जाता है। इसके एक प्लांट से आप बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हो। मैंने इसको भी प्लास्टिक पॉट में ही लगाया हुआ है। तो आप इंडोर में रखे हुए प्लांट में पानी कम डाला करें क्योंकि प्लास्टिक पॉट में जल्दी से पानी नहीं सूखता है। नेक्स्ट होता है हमारा स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट भी काफ़ी हार्डी होता है और इसके जो रनर निकलते हैं उसी से इसको ग्रो किया जाता है। ओनली सिक्सटी रुपीज़ का आपको नर्सरी में मिल जाता है। मैंने इसको प्लास्टिक बोतल में लगाया हुआ है। आप इसको छोटे से छोटे पोट में, बड़े पोट में, जैसे मर्जी अपने अकॉर्डिंग डेकोरेट कर सकते हो प्लांट को। नेक्स्ट हमारा बेबी सनरोज। बेबी सनरोज भी आपको फोर्टी से फिफ्टी रुपीज़ का मिलता है। प्लास्टिक बोतल में लगाइए, ग्लास में लगाइए, कप में लगाइए, काफ़ी हार्डी प्लांट है और ये देखने में बहुत ही खूबसूरत सा लगता है, प्यारा सा, क्योंकि इसके ऊपर छोटे छोटे मर्जेंटा कलर के फूल भी निकलते हैं। इसको बेबी सनरोज बोला जाता है। पूरा दिन की धूप में भी रखा जाता है, छाया में भी रखा जाता है। तो इस तरीके से आप इस प्लांट को ग्रो कर सकते हो। नेक्स्ट हमारा पर्सलेन। पर्सलेन पोर्चुलाका, इनकी भी बहुत सारी वैरायटी होती हैं जिन्हें आप अपने घर में कटिंग से इजी तैयार कर सकते हो। छोटे से छोटे पॉट में लगा सकते हो, हैंगिंग पॉट में लगा सकते हो। एंड ये प्लांट आपको ओनली ट्वेंटी रुपीज़ का नर्सरी में मिल जाता है। ये पूरा दिन की धूप में भी ग्रो करते हैं और शेड में भी इजी से ग्रो कर जाते हैं। आप इन्हें बालकनी के लिए भी रख सकते हो। नेक्स्ट हमारा पर्पल हार्ट। तो पर्पल हार्ट काफ़ी अट्रैक्टिव सा प्लांट लगता है क्योंकि इसकी पत्तियों का कलर काफ़ी अलग होता है, बिल्कुल पर्पल कलर का, और इस पर फूल भी खिलते हैं। छोटी छोटी कटिंग से इजी तैयार होता है। ओनली ट्वेंटी रुपीज़ का आपको ये नर्सरी में भी मिल जाता है। आप इसको हैंगिंग पॉट में लगा सकते हो, छोटे छोटे पॉट में इजी ग्रो कर सकते हो। मैंने इसको भी तीन से चार इंच के पॉट में ही लगाया हुआ है, प्लास्टिक पॉट में। और इसी में दूसरा प्लांट भी हमारा उग गया है तुलसी का, जो कि मैंने नहीं निकाला। नेक्स्ट हमारा सेंसीवेरिया या फिर स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट जो होते हैं इनकी बहुत सारी वैरायटी होती है। ये भी छोटे छोटे पॉट में इजी से ग्रो कर जाते हैं। तो जो हमारे सेरेमिक के पॉट होते हैं ये डेकोरेट के लिए बेस्ट रहते हैं। आप इनमें भी प्लांट लगाकर अपने गार्डन को सुंदर बना सकते हो। बालकनी को डेकोरेट करने के पर्पज़ से सेरेमिक पॉट आप यूज़ कर सकते हो। तो सेंसीवेरिया प्लांट भी शेड लविंग प्लांट है और आपको एट्टी रुपीज़ के नर्सरी में मिल जाते हैं। नेक्स्ट हमारा सिंगोनियम। सिंगोनियम भी काफ़ी हार्डी प्लांट होता है और इनकी बहुत सारी वैरायटी होती हैं।
एक प्लांट से आप इसके बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हो। इसके पास से बेबी प्लांट निकलते रहते हैं। शेड लविंग प्लांट है, छोटे पॉट में, हैंगिंग पॉट में कैसे भी आप इसको लगा सकते हो। और इसमें पत्तियों को बस आप इनकी साफ़ करिए। सिक्सटी से एट्टी रुपीज़ से स्टार्ट होकर ये भी आपको टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड तक मिल जाते हैं। इसी तरीके से हमारा है मनी प्लांट। मनी प्लांट को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है क्योंकि इसको लकी प्लांट भी माना जाता है। तो मनी प्लांट को आप पानी में ग्रो कर सकते हो, छोटे पॉट में, प्लास्टिक बोतल में एंड कंच की बोतल में, हैंगिंग पॉट में, किसी भी तरीके से आप इस प्लांट को डेकोरेट कर सकते हो, कहीं पर भी फैला सकते हो। और बहुत सारी इनकी वैरायटी भी आती है। मिट्टी में लगाइए, पानी में लगाइए, जल्दी से ख़राब नहीं होता है। मैंने ये डब्बों में लगाया हुआ है मिट्टी में और आप इसकी ग्रोथ देख सकते हो कितनी बढ़िया हो रखी है। बस पत्तियों पर पानी डालती रहती हूँ स्प्रे करके, ताकि पत्तियों में शाइनिंग रहे और पत्तियाँ साफ रहें, डस्ट ना बैठे। जितनी पत्तियाँ साफ रहेंगी उतनी हमारे प्लांट की ग्रोथ भी निकलती रहती है। तो इसी तरीके से इनमें मैं कोई ज़्यादा खाद भी नहीं डालती हूँ। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया, वर्मी कंपोस्ट, गोबर की खाद, सिर्फ वही खाद मैं यूज़ करती हूँ। तो मनी प्लांट को छोटी-छोटी कटिंग से आप बहुत इजी तैयार कर सकते हो। एक एक लीव से इसके न्यू प्लांट तैयार कर सकते हो। ड्राइंग रूम पर, ड्राइंग रूम में टेबल पर रखने के लिए इस तरीके के कांच के पॉट में आप नीचे पबल्स डालकर भी आप डेकोरेट कर सकते हो। नेक्स्ट प्लांट है हमारा फिलोडेंड्रोन। फिलोडेंड्रोन प्लांट की भी बहुत सारी वैरायटी होती है, उसी में एक ये वाली वैरायटी है जिसकी पत्तियों का कलर थोड़ा डार्क रहता है, काही कलर सा इनका होता है। ये भी आप कटिंग से इजी तैयार कर सकते हो। आपको एट्टी रुपीज़ का ये नर्सरी में मिल जाता है। शेड लविंग प्लांट है, इसको आप हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हो, बेल की तरह भी फैला सकते हो और पानी में भी इसको इजी ग्रो कर सकते हो, क्योंकि ये प्लांट पानी में भी बहुत जल्दी से चल जाता है। नेक्स्ट हमारा जेड। जेड भी काफ़ी हार्डी एंड परमानेंट प्लांट होते हैं। नर्सरी में आपको 150 के मिल जाते हैं। छोटी छोटी कटिंग से जितना मर्जी आप इनके प्लांट तैयार कर सकते हो। इनको भी लकी प्लांट माना जाता है। जेड प्लांट हैंगिंग पॉट के लिए, प्लास्टिक बोतल के लिए, कप के लिए जितना मर्जी आप इसको फैला सकते हो अपने गार्डन में। इनकी बोनसाई बनाई जाती हैं, इनको इस तरीके से भी आप फैला सकते हो। धूप में रखो, छाया में रखो, जल्दी से ख़राब नहीं होते हैं और इनकी एक एक लीव से आप न्यू प्लांट तैयार कर सकते हो। नेक्स्ट हमारा रियो। रियो भी काफ़ी हार्डी प्लांट होता है और छोटे से छोटे पॉट में इजी ग्रो कर जाता है। धूप में भी, छाया में भी आप इसको ग्रो कर सकते हो। डबल तरह की इसकी लीव्स होती है जो कि देखने में बहुत ही सुंदर लगती हैं। फोर्टी रुपीज़ का नर्सरी में मिल जाता है। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Bye bye.